आज भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चे की तरफ से पूरे प्रदेश के अंदर डॉक्टर A P J Abdul kalam साहब की पुण्यतिथि पर पूरे प्रदेश भर में कार्यक्रम किए जा रहे हैं। ऐसी शख्सियत जिन्होंने इस देश का नाम पूरी दुनिया में किया, उनसे हमें प्रेरणा लेनी चाहिए। और हम गुजारिश करते हैं आप लोगों के माध्यम से कि जो आने वाली जो हमारी नस्लें हैं उनको भी कलाम साहब के पदचिन्हों पर चलना चाहिए। और कलाम साहब ने जो देश के लिए किया है वो ऐतिहासिक काम है। और कलाम साहब से हमें प्रेरणा मिलती है कि विपरीत परिस्थितियों में भी हमेशा आदमी को आगे बढ़ने की सोचनी चाहिए। जिस तरह से कलाम साहब ने विपरीत परिस्थितियों में रहकर इस देश का नाम किया, इस देश के लिए उन्होंने एक मिसाल कायम की। और मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूँ भारतीय जनता पार्टी का, जो हमारे आदरणीय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने उनको देश का राष्ट्रपति बनाया, उसके लिए मैं भारतीय जनता पार्टी का आभार व्यक्त करना चाहता हूं। आज की उनकी पुण्यतिथि के इस कार्यक्रम में पूरे प्रदेश भर में उनके लिए हम दुआएं मग़फ़िरत कर रहे हैं, खिराज अकीदत पेश कर रहे हैं। आप लोगों के चैनल के माध्यम से भी मैं पूरे प्रदेशवासियों से यही आग्रह करना चाहता हूं कि आज के दिन कलाम साहब जो हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति मिसाइल मैन रहे, आज के दिन हमको इस छोड़कर इस दुनिया से गए, उनके लिए हम सब मिलकर दुआएं करें। और हम सब अल्लाह ताला से यही दुआ करते हैं कि उनको अल्लाह ताला जन्नत में जगह दे। और आप लोग आज ये पूरे प्रदेश के जो हमारे ये पुण्यतिथि के कार्यक्रम हैं, उसमें आज हमारे बीच में हमारे मोर्चे के प्रदेश के प्रभारी जोसेफ जॉन होकिन साहब हमारे बीच में पधारे हैं, उनका भी हम स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं।
आज भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जेपी नड्डा जी के द्वारा जो उन्होंने हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जमाल सिद्दीकी जी को निर्देशित किया है और भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा पूरे देश में हर एक जिले में डॉक्टर A P J Abdul kalam जी के पुण्यतिथि का कार्यक्रम को आयोजित कर रहे हैं। इस कार्यक्रम को आयोजित करने का सबसे बड़ा कारण ये है कि अल्पसंख्यक मोर्चा द्वारा आज डॉक्टर कलाम जी के जो नेतृत्व है उसको समझना और कहीं ना कहीं अपने अंदर आत्मसात करना, ये हमारा मेन उद्देश्य है। डॉक्टर A P J Abdul kalam जी ने अपना पूरा जीवन को देश के लिए समर्पित किया। आज उनसे प्रेरणा लेने की हमें आवश्यकता है और इसी प्रेरणा को आगे बढ़ाते हुए हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा हर एक कार्यक्रमों को माध्यम से उन्होंने हमें अलग-अलग योजनाओं के माध्यम से उन्होंने अल्पसंख्यक वर्ग को ताकत देने के लिए हमारे बीच में जैसा स्किल इंडिया, आवास योजना, अलग-अलग योजनाओं को लेकर के आए हैं। तो इन योजनाओं का अल्पसंख्यक मोर्चा को लाभ लेना चाहिए और हमें कहीं ना कहीं अपने आप को आत्मनिर्भर भारत की ओर ले जाना चाहिए। इसी उद्देश्य के साथ आज अल्पसंख्यक मोर्चा A P J Abdul kalam जी के इस पुण्यतिथि के अवसर पे उनको श्रद्धांजलि देते हुए मोर्चा हर एक आदमी को ताकत देने के लिए और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के जितने भी जनकल्याण योजनाएं हैं उनको हमारे मोर्चा के माध्यम से ताकत देने के लिए, लोगों के बीच जाने के लिए ये कार्यक्रम किया गया है।
प्रभारी जी, ये पूछना चाह रहा था, कांग्रेस जो विपक्ष की पार्टी है वो आरोप लगाती है बीजेपी पर कि हिंदू मुसलमान करती है बीजेपी, क्या कुछ कहेंगे?
ये आरोप कोई नया नहीं है, ये लगातार आरोप लगाते जा रहे हैं, लेकिन इस आरोप को कहीं सिद्ध नहीं करते हैं। ब-, कांग्रेस की आदत है कि आरोप लगाओ और भाग जाओ और आप उसकी सफाई देते रहो, लेकिन कहीं पे भी उनके पास कोई उचित प्रमाण नहीं है। कांग्रेस की आदत है कि जो भी उनको भ्रमित बातें करनी है या लोगों को जब भ्रमित करना है तो वो पार्लियामेंट की पा-, पावन धरती पर अपनी बात रखते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि वहाँ उनको इम्यूनिटी है, उनके ऊपर कोई लीगल कार्रवाई होना नहीं है, तो इसलिए उनको जो भी बात कहना है वो कह देते हैं। बाद में जो भी बात वहाँ गलत कहा गया, जो असत्य, असत्य है, उसको रिकॉर्ड से हटा दिया जाता है, लेकिन उसी वीडियो रिकॉर्डिंग को अपने सोशल मीडिया के माध्यम से वो अल्पसंख्यकों को भ्रमित करने के लिए फैलाने का काम करते हैं। अगर जो बात वो कहते हैं वहाँ पे उसको पब्लिक डोमेन में आकर के, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर के क्यों नहीं कहते? क्योंकि अगर ये बात पब्लिक डोमेन में आकर के कहे तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर कार्रवाई जरूर होगी।